हेलो दोस्तों, नमस्कार। SMKC चैनल में मैं आप सभी लोगों का दिल से बहुत बहुत स्वागत करता हूं। दोस्तों, इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले और एक IPO से रिलेटेड जो कि आज के ही दिन से हम लोग को ओपन होते हुए देखने को मिला है। तो आप सभी लोगों को पता ही होगा Route Mobile IPO, इसका भी एक मतलब IPO अभी यहाँ पे चालू ही है। हालांकि मैं ऑलरेडी आप लोगों को ये वीडियोस बना बना के बता भी चुका हूँ कि सितंबर मंथ में टोटल छः IPOs हम लोग को देखने को मिलने वाली है। सो उसी में से ये Route Mobile IPO से रिलेटेड भी हम लोग को सारी चीज़ें देखने को मिल रही है। सो सवाल यही था बहुत सारे लोगों का, सर एक वीडियो इससे रिलेटेड भी बना दीजिए, तो पूरा डिटेल वीडियो आ जाएगा। पहले कंपनी के बारे में भी जानेंगे, कुछ मैनेजमेंट की जो हस्तियाँ हैं उनके बारे में भी जानेंगे, IPO के डिटेल भी जानेंगे, कंपनी का बिजनेस मॉडल भी समझेंगे, listing gain के लिए अच्छा है या फिर लॉन्ग टर्म के लिए अच्छा है वो भी देखेंगे, बाकी ब्रोकरेजेस की राय क्या है इस IPO से रिलेटेड, क्या पैसा कमाने का मौका है या नहीं है, सारी चीज़ों का कवरेज आप लोगों को इसी एक वीडियो में यहाँ पे मिलने वाला है। तो चलिए दोस्तों फटाफट इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं, बट उससे पहले जरूर कहना चाहूँगा SMKC इस चैनल में फर्स्ट टाइम विजिट किया तो जरूर सब्सक्राइब कर लेना, साथ में बेल आइकन को भी हिट करके रख लेना। सो ऐसी इंटरेस्टिंग वीडियो आप लोगों को देखने के लिए मिल जाएंगे। अगर आप चाहो तो लेटेस्ट वीडियो यहाँ पे टाटा ग्रुप से रिलेटेड एक और एक गजब का स्टॉक है जिसके बारे में यूजुअली बहुत कम लोगों को पता है, तो ये भी वीडियो आप लोग नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया है, वहाँ पे चेकआउट कर सकते हो। एंड आप चाहो तो FREE Stock Market Classes इस चैनल को भी फॉलो कर लेना, लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में या फिर ऊपर आई बटन पे दोनों जगह पे आपको मिल जाएगी। दोस्तों Route Mobile के IPO से ऊपर जाने से पहले हम लोग यहाँ पे हैप्पीएस्ट माइंड के IPO से रिलेटेड ये डेटा ज़रूर देखने वाले। इस डेटा में आप लोगों को बहुत कुछ चीज़ें सीखने को मिलने वाली। जो जब मैंने वीडियो बनाया था हैप्पीएस्ट माइंड IPO का, तो बहुत सारे लोग यही पूछ रहे थे क्वेश्चन करके कि यहाँ पे क्यूआईबी की जो इंटरेस्ट है इतना ज़्यादा क्यों नहीं देखने को मिल रहा है, एनआई का सिर्फ रिटेल इन्वेस्टर को ये माल चिपकाया जा रहा है। तो तभी मैंने आप लोगों को कहा था एक बार IPO कंप्लीट हो जाने दो, आप लोगों को 9 तारीख को मैं वीडियो बना के आप लोगों को बता दूंगा इससे रिलेटेड ऐसा क्यों है। सो दोस्तों अभी आप के सामने ये सारी चीज़ें क्लियर हो चुकी है कि IPO 150 टाइम्स हम लोग कह सकते हैं यहाँ पे ओवर सब्सक्राइब हो चुका है। क्यूआईबीज आप लोग देख सकते हैं पहले दो दिन नहीं थे, सेवन सितंबर, एट सितंबर एंड आखिरी दिन पे उन्होंने डायरेक्टली 77.43 आप लोग देख सकते हैं मल्टीप्लाई से यहाँ पे क्या किया, इंटरेस्ट दिखा है। एनआईएस की भी बात करें, मतलब जो लोग 2 लाख से ज़्यादा पैसा लगाते हैं IPO में, उनकी भी आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे जो एप्लीकेशन से बिड्स है हम लोग को बहुत ही ज़्यादा देखने को मिले एंड 351.46 टाइम्स हम लोग को ज़बरदस्त यहाँ पे भी ओवर सब्सक्राइब हर जगह पे यहाँ पे देखने को मिल रहा है एंड रिटेल कैटेगरी आप लोग यहाँ पे देख सकते हो। सो इससे पहले भी मैंने बहुत बार IPO का जब भी सीज़न आता है तभी मैं आपको बताता हूँ कि 3 दिन के हमेशा टाइम दिया जाता है एंड पहले 2 दिन आप लोगों को कभी भी क्यूआईबीज एंड एनआईएस में ज़्यादा इंटरेस्ट देखने को नहीं मिलेगा। वो हमेशा आखिरी दिन पे आप लोगों को यहाँ पे सारी चीज़ें क्या करते हैं, बाय करते हुए देखने को मिलते हैं। ऐसा इसलिए होता है क्योंकि ऑब्वियसली अगर फर्स्ट दिन पे ही अगर पता चलेगा सो रिटेल निवेशकों को भी पता चलेगा, अरे इतने बड़े इंस्टीट्यूशंस जो कि इतना कुछ रिसर्च करते हैं, एंड अपना पैसा यहाँ पे लगा रहे करोड़ रुपए, तो चलिए हम भी कर लेंगे। सो याद रखना दोस्तों, अगर ये पहले दिन ही ऐसा रिस्पांस आ जाता है यहाँ पे तो सोच लेना रिटेल कैटेगरी में कितनी ज़बरदस्त यहाँ पे हड़कंप मच जाता, मतलब और भी यहाँ पे 10 गुना एप्लीकेशंस आ जाते हैं। एनआईएस में भी बहुत सारे लोग और भी इससे ज़्यादा से तेज़ी से आ जाते हैं। तो इसीलिए ये हमेशा आखिरी दिन ही आप लोगों को ज़्यादा यहाँ पे इंटरेस्ट दिखाते हुए देखने को मिल जाते हैं। सो सिमिलर चीज़ हम लोगों को Route Mobile के IPO में भी देखने को मिल रहा है। आप सभी लोगों को पता है आज के दिन 9 सितंबर को ही ये, ये ओपन हो चुका है और 2 दिन हमारे पास है। सो क्यूआईबी का इंटरेस्ट देख लेना, एनआई का इंटरेस्ट देख लेना। रिटेल इन्वेस्टर ने वापस यहाँ पे 1.8 टाइम्स मतलब पूरा इंटरेस्ट यहाँ पे दिखा दिया है। सो टोटल अगर हम लोग बात करें तो एग्जैक्टली 1 टाइम्स हम लोग को यहाँ पे देखने को मिल रहा है, मतलब बहुत ही अच्छी तरीके से सब्सक्रिप्शन यहाँ पे देखने को मिल रही है। सो ये जो एग्जाम्पल था आप लोगों को इसीलिए दिखाया क्योंकि आने वाले समय में शायद से Route Mobile IPO के लिए भी कल एंड परसों हम लोग को एनआई कैटेगरी में भी एंड क्यूआईबी में भी इंटरेस्ट यहाँ पे बढ़ते हुए देखने को भी मिल सकता है। तो चलिए एग्जैक्टली सारी चीज़ों को अभी यहाँ पे समझ में ले लेते हैं। सो दोस्तों सबसे पहले बिजनेस मॉडल क्या है, मैं लंबा चौड़ा कोई भाषण दे दूंगा क्योंकि बहुत सारे लोगों ने इससे ऊपर अच्छे अच्छे वीडियोस बनाए, आप तक मैसेज पहुंच भी गया होगा। तो इसलिए बताना चाहूँगा कि ये company messaging, voice, emails, right, आपको आपके पास जो भी एसएमएस आते हैं ये उसी टाइप के काम ये कंपनी करती है जो कि हम लोग को यहाँ पे देखने को मिल जाता है। उसी के साथ साथ अगर हम लोग यहाँ पे बात करें कि इनका बिजनेस जो ये ऑपरेट करते हैं, 3 बिजनेस वर्टिकल्स हम लोग को देखने को यहाँ पे मिल रहे हैं। सबसे पहले अगर एंटरप्राइज की यहाँ पे अगर हम लोग बात करें तो अभी हम लोगों ने यहाँ पे देख लिया था मोबाइल नेटवर्क ऑपरेटर से रिलेटेड अराउंड द वर्ल्ड हम लोगों को इनका परफॉर्मेंस होते हुए देखने को मिल जाता है। उसी के साथ साथ मोबाइल ऑपरेटर्स की अगर हम लोग बात करें तो जो हम लोगों ने शुरुआत में ही कहा था कि एसएमएस, एनालिटिक्स, फायरवॉल, उसी के साथ साथ फिल्टरिंग, मोनेटाइजेशन से रिलेटेड ये सारे जो चीज़ें हैं ये कंपनी यहाँ पे प्रोवाइड करती है, सर्विसेज अपनी देती है। एंड बीपीओ मतलब बिजनेस प्रोसेस आउटसोर्सिंग का भी काम ये कंपनी यहाँ पे करती है। सो ये सारे बेसिक उनके परफॉर्मेंस की बातें जो कि बहुत सारे लोगों को अभी पता चल भी चुका है, तो इसीलिए हम लोग ज़्यादा डिटेलिंग में बात नहीं करेंगे। ये आप लोगों को बताना चाहूँगा इनके क्लाइंट्स हम लोग को अलग-अलग जगह पे देखने को मिल रहे हैं। सबसे पहले बात करें तो इनके पास 300 से ज़्यादा एम्प्लॉयज़ है। डेफिनेटली कंपनी का जो परफॉर्मेंस है वो ऑनलाइन बेसिस के ऊपर हम लोग को देखने को मिल रहा है, इसलिए नंबर ऑफ एम्प्लॉयज़ इतने ज़्यादा नहीं है। सो ये एक इंपॉर्टेंट पैरामीटर आपको पता होना चाहिए। 18 लोकेशंस में ये काम करते हैं अक्रॉस अफ्रीका, यूरोप, मतलब आप लोगों को फॉरेन कंट्रीज़ में भी ये सारे काम करते हुए देखने को मिलते हैं। इनफैक्ट इनका जो रेवेन्यू है वही से हम लोग को ज़्यादा आते हुए देखने को भी मिल जाता है। उसी के साथ साथ अगर हम लोग बात करें टोटल क्लाइंट्स की, अगर ग्लोबली बात करें तो 30,000 से भी ज़्यादा है। उसी के साथ साथ अगर फिस्कल 2020 की बात करें तो यहाँ पे अगर हम लोग मैसेजिंग्स की बात करें पर मंथ तो 2.5 बिलियन से ज़्यादा है। उसी के साथ साथ ट्रांजैक्शन की बात करें तो 31 बिलियन से भी ज़्यादा है। 800 प्लस नेटवर्क ऑपरेटर्स है। ये सारा पैरामीटर्स उन्होंने यहाँ पे दिया हुआ है जो कि उनके बारे में अच्छी चीज़ें बताते हैं। उसी के साथ साथ कॉम्पिटिटिव स्ट्रेंथ क्या है वो भी हम लोग यहाँ पे ज़रूर देखना चाहेंगे।
तो यहाँ पे कुल मिला के पाँच पॉइंट बताए, बट सबसे अच्छा कोई पॉइंट है तो यही है leading cloud communication service provider, जो कि हम, हम लोगों को ऑफर करते हुए देखने को मिल रहा है। C P A A S, exactly मुझे नहीं पता है इसका एग्जैक्टली टर्म क्या रहेगा, ऑब्वियसली टेक्नोलॉजी से रिलेटेड रहेगा, जो उस फील्ड में रहेंगे उनके लिए ये फेमिलियर बात रहेगी, बट ये हम लोगों में उसमें लीडिंग यहाँ पे परफॉर्मेंस देते हुए देखने को भी मिल रही है। उसी के साथ साथ कंपनी के प्रमोटर्स की भी यहाँ पे बात कर लेते तो आप देख सकते हैं संदीप कुमार गुप्ता एंड राजदीप कुमार गुप्ता हम लोगों को यहाँ पे ये कंपनी के प्रमोटर यहाँ पे देखने को मिल रहे हैं। उसी के साथ साथ कंपनी के फाइनेंशियल कंडीशंस की बात कर लेते हैं, मतलब जब ये कंपनी लिस्टेड नहीं थी तो उससे पहले इसका जो परफॉर्मेंस कैसे था, अठारह उन्नीस बीस की अगर हम लोग बात करें कंपनी के असेट कंसिस्टेंटली बढ़ रहे हैं। रेवेन्यू की भी बात करें तो वो भी पाँच आठ एंड नौ, मतलब ऑब्वियसली रुपीज़ इन मिलियन से कंसिस्टेंटली बढ़ रहा है। एंड पैट की भी बात करें, एन पी ए टी की भी आप बात करें तो वो भी कंसिस्टेंटली हम लोग को बढ़ते हुए देखने को मिल रहा है। जो आखिरी कॉलम है उसको मैंने कंपेयर इसलिए नहीं किया क्योंकि ये सिर्फ तीन महीने का डेटा है, सो इसको आप लोग डायरेक्टली कंपेयर नहीं कर सकते। इसको कंपेयर करना है तो यूजुअली मल्टीप्लाई बाय फोर अगर आप लोग करोगे तो आप लोगों का कंपेरिजन सही साबित हो सकता है। सो ऑब्वियसली टोटल असेट को मल्टीप्लाई बाय फोर नहीं करना है, वो एडिशन के फॉर्म में हो जाता है। रेवेन्यू को आप चाहो तो मल्टीप्लाई बाय फोर करोगे सो ट्वेल्व थाउजेंड के अराउंड हम लोग को इन मिलियंस इनका रेवेन्यू देखने को मिल सकता है। उसी के साथ साथ अगर हम लोग पैट की भी बात करें तो तीन महीने में कंपनी ने 270 मिलियन का पैट यहाँ पे दर्ज किया है, जो कि बहुत ही शानदार फिलहाल देखने को मिल रहा है। सबसे खास बात दोस्तों कि ये IPO क्यों लाया जा रहा है, उसके पीछे चार मकसद है। सबसे पहला कोई मकसद है कि कंपनी के ऊपर कर्जा है, तो कंपनी यहाँ पे पूरा कर्जा या फिर कुछ पार्ट यहाँ पे कर्जा कम करवा सकती है जितना भी पैसा आएगा उससे रिलेटेड। उसी के साथ साथ अगर हम लोग यहाँ पे बात करें कंपनी के कुछ एक्विजिशंस के यहाँ पे प्लान्स है। उसी के साथ साथ कंपनी यहाँ पे एक ऑफिस खरीदना चाहती है, प्रीमाइसेस खरीदना चाहती है, वो भी मुंबई में यहाँ पे उन्होंने बताया। एंड अलग-अलग उनके जो डिसीजन रहेंगे कॉर्पोरेट पर्पज से रिलेटेड जनरली वो उन्होंने यहाँ पे बताए हुए हैं। सो ये सारी चीज़ें बहुत इंपॉर्टेंट होती है। अगर आप इस कंपनी में as a long term investment से रिलेटेड इंटरेस्ट जता रहे हो तो ये सारी चीज़ें आपके लिए इंपॉर्टेंट है, क्योंकि आपको पता होना चाहिए कि कंपनी का पैसा यहाँ कहाँ कहाँ पे आगे जा सकता है। सो IPO की डेट आप सभी लोगों को पता है नौ, दस एंड ग्यारह, ग्यारह मतलब कल एंड परसों आप लोगों को देखने को मिलेगा। आज पर फर्स्ट दिन में हम लोग को ज़्यादा रिस्पॉन्स एज सच तो देखने को नहीं मिला है। उसी के साथ साथ ये बाकी issue size and all details आप लोगों को ऑलरेडी यहाँ पे पता होगी। 240 हम लोग को फ्रेश इशू देखने को मिल रहा है। ऑफर फॉर सेल 360 करोड़ का रहेगा, मतलब ये पैसा कंपनी के पास नहीं बल्कि जो अपने शेयर्स बेच रहे हैं उनके पास चला जाएगा। फेस वैल्यू की बात करें तो दस रुपये का फेस वैल्यू है। IPO की प्राइस आप देख सकते हैं थ्री फोर्टी फाइव से लेकर थ्री फिफ्टी है। हमेशा रिकमेंड यही किया जाता है कि हायर लेवल पे आप लोगों ने करना चाहिए, या फिर हम लोग जो बोलते हैं ना कट ऑफ प्राइस, ये बहुत ही पॉपुलर है, आप लोगों को बताना चाहूँगा कट ऑफ प्राइस के ऊपर। जब आप लोग नए रहते हैं तो आपकी गलतियाँ यही रहेगी कि आप 345 में अप्लाई कर जाते हो, बट अगर वो ओवर सब्सक्राइब हो गया तो आप लोगों को पता है कि 345 वालों को मिला गया ही नहीं। So cut off price best option रहता है जो कि बहुत सारे लोग सिलेक्ट करते हैं। मार्केट लॉट की बात करें मतलब 40 का यहाँ पे लॉट है।
हैप्पीएस्ट माइंड की बात करें तो वहाँ पे 90 का था एंड दोनों एक्सचेंजेस के ऊपर ये लिस्ट होगा एनएसई बीएसई के ऊपर। अगर हम लोग डेट्स की बात करें तो 9 सितंबर को शुरुआत हो चुकी है, 11 को ख़त्म हो जाएगा। उसी के साथ साथ अगर हम लोग यहाँ पे बात करें अलॉटमेंट से रिलेटेड 16 सितंबर को पता चल जाएगा, जिनको नहीं मिलेगा 17 तारीख को उनके अकाउंट में पैसा वापस रिफंड किया जाएगा। शेयर्स जिनको मिल चुके हो 18 तारीख के उनके डीमैट अकाउंट में आ जाएंगे एंड लिस्टिंग हम लोग को 21 तारीख के होते हुए देखने को मिलने वाली है। ये बार बार मैं हमेशा आप लोगों को नोटिफाई ज़रूर करूंगा, 11 तारीख से लेके 21 तारीख तक ये बीच का गैप है। अगर ये रिस्क आप लोग ज़रूर मैनेज कर पाओ, मतलब मैनेज मतलब आपके हाथ में भी कुछ नहीं है, बट ये रिस्क अगर आप लोग उठा पाओ तो ही आप इसके बारे में सोच सकते हो। ये मैं इस अगर आप देखोगे इसी पीरियड के IPO में बता रहा हूँ, पुराने IPO में मैंने ऐसी कभी भी कोई चीज़ नहीं बताई है, क्योंकि आप सभी लोगों को पता है नॉर्मली जब भी ये लिस्टिंग होते थे एज सच एक्सटर्नली मार्केट गिरे कुछ हो जाए इतना फ़र्क नहीं पड़ता था, बट अभी की सिचुएशन बहुत ज़्यादा सीरियस है जो कि आप सभी लोगों से छुपी भी नहीं है। एंड इससे पहले भी मैंने ऐसा ही एग्जाम्पल दिया था, तभी बहुत सारे लोगों ने थोड़ा मजाक भी उड़ाया था। आप सभी लोगों को पता है एस बी आई कार्ड में मुझे पता था कि IPO सॉलिड है, कंपनी आउटस्टैंडिंग है, कोई शक की गुंजाइश नहीं है, बट फिर भी सिचुएशन खराब है तो IPO फेल हो सकता है। एंड बाद में वो वैसे ही हुआ, listing gain हम लोगों को नहीं देखने को मिला। सो ये चीज़ें मैं हमेशा आप लोगों को बताते रहूँगा, ये आपके ऊपर है, दूसरे के ऊपर ब्लेम डालना बहुत सिंपल है दोस्तों। आपको खुद को ये चीज़ें देखनी पड़ेगी, क्या आप इस 10 दिन के गैप को यहाँ पे एज अ रिस्क ले पाओगे। अगर आप ले सकते हो तो डेफिनेटली इस IPO के बारे में आप लोग ज़रूर यहाँ पे सोच सकते हो। उसी के साथ साथ हम लोग भी ज़रूर बताएंगे आ-, आगे आप लोगों ने क्या करना चाहिए। एक लॉट में 40 शेयर्स है। उसी के साथ साथ अगर हम लोग बात करें मैक्सिमम 14 लॉट्स आप अप्लाई कर सकते हो, 560 शेयर्स मिल जाएंगे, मतलब 2 लाख के नीचे। उसी के साथ साथ एक खास बात अगर आप देखोगे, प्रमोटर के पास 96% के शेयर्स पहले थे, पोस्ट मतलब बाद में वो 66% के भीतर हो जाएंगे, मतलब आगे कोई OFS का झंझट नहीं रहेगा कि शेयर गिरेगा या नहीं, वरना BDL में आप लोग देख सकते हो, राइट। IRCTC की चर्चा हो रही है, हिंदुस्तान एरोनॉटिकल्स में हम लोगों को कैसे सरकार सडनली हिस्सा कम करते हुए देखने को मिली, तो ऐसी कोई दिक्कतें आगे फ्यूचर में नहीं हो जाएंगी। QIB की बात करें तो 50% उनके लिए हिस्सा रखा है कैटेगरी, NIA के लिए 15% की हिस्सेदारी, तो रिटेल इंडिविजुअल इन्वेस्टर के लिए रिजर्वेशन 35% का है, जो कि बहुत ही शानदार है। सो यहाँ पे रिटेल कैटेगरी यहाँ पे अगर अप्लाई करने जाते हो तो हैप्पीएस्ट माइंड IPO बहुत ही रेयर है, मतलब सिर्फ 10% वहाँ पे रिटेल कैटेगरी है। यहाँ पे बहुत ज़्यादा चांसेस है 35%, बट कैटेगरी मतलब परसेंट ज़्यादा रखा है, इसका अर्थ ये नहीं कि आप लोग ब्लाइंडली निवेश करो। आप लोगों ने बहुत सारी चीज़ों को यहाँ पे ज़रूर स्टडी करना चाहिए। एंड इसीलिए सबसे खास बात कि रिस्क क्या है यहाँ पे, ये भी तो चीज़ ज़रूर देखनी चाहिए। सो, अगर हम लोग बात करें सबसे पहले कि operate in a highly evolving market चलेगा, ये कोई रिस्क नहीं है, ये तो चलता ही रहेगा। उसी के साथ साथ अगर हम लोग यहाँ पे बात करें dependency on a third parties, ये भी कोई बड़ी बात नहीं है, बिजनेस करते तो थर्ड पार्टी के ऊपर डिपेंडेंसी रहती है। उसी के साथ साथ अगर हम लोग बात करें तो यस, ये सबसे खास बात है, revenue depend on a limited number of clients. Long term के लिए अगर आप लोग सोच रहे हो तो आपके लिए ये पॉइंट्स बहुत इंपॉर्टेंट है कि जो रेवेन्यू ज़बरदस्त देखने को तो मिल रहा है, बट बहुत ही लिमिटेड नंबर ऑफ क्लाइंट्स के, मतलब एक दो क्लाइंट्स भी अगर इधर उधर हो गए, छोड़ के चले गए, सो इनको मेजर डिफॉल्ट मतलब डैमेज होते हुए देखने को भी मिल सकता है। सो डेफिनेटली लॉन्ग टर्म वालों के लिए ये पैरामीटर बहुत इंपॉर्टेंट है। सिर्फ listing gain सोचने के लिए ये सारे पैरामीटर्स के ऊपर कोई भी उनका यहाँ पे इतना ज़्यादा महत्व नहीं है। दोस्तों यहाँ पे हम लोग जो बड़े-बड़े एनालिसिस रहती है उनकी क्या यहाँ पे राय है वो भी हम लोग देखेंगे। तो आप लोग देख सकते हैं जो कुछ एनालिसिस है वो यहाँ पे मैक्सिमम यहाँ पे पॉजिटिव ही बता रहे हैं कि ये इशू बहुत ही अच्छा सक्सेसफुली लिस्ट होते हुए देखने को मिल सकता है, listing gain अच्छा हो सकता है। उसी के साथ साथ लॉन्ग टर्म में भी ये IPO आप लोगों को, मतलब ये स्टॉक आपको अच्छे खासे गेन दे सकता है, ऐसे बहुत सारे एक्सपर्ट का मानना है। अगर हम लोग पीयर्स की बात करें तो यहाँ पे एज सच कंपनी के लिए एज अ लिस्टेड पीयर कोई भी कंपटीशन देखने को नहीं मिल रहा है, बट फिर भी अगर आप कंपनी को कंपेयर ही करना चाहते हो कि ऐसे ही सेम सर्विसेज देने वाली कौन सी कंपनी एग्जिस्ट है, सो तैनला सॉल्यूशंस एंड उसी के साथ साथ टाटा कम्युनिकेशंस, ये दो कंपनियां इनको यहाँ पे कॉम्पिटिटर्स यहाँ पे फिलहाल देखने को मिल रही है। एंड इसीलिए इसी रिलेटेड मैंने वीडियो आज आप लोगों को बना के बताया, तो एक अच्छा खासा लिंक भी अभी यहाँ पे डेवलप हो चुका है। सो दोस्तों अभी आप लोग आ जाते हैं दिग्गजों की राय क्या है। तो सबसे पहले आप लोग देख सकते हैं मोतीलाल ओसवाल, उन्होंने कहा है कि आप लोग इसको बाय करके चल सकते हो, सब्सक्राइब करके यहाँ पे उन्होंने बता दिया है। उसी के साथ साथ एंजल ब्रोकिंग की भी बात करें तो आप लोग नीचे देख सकते हो, उन्होंने भी कहा है कि आप चाहो तो सब्सक्राइब करके यहाँ पे चल सकते हो इस IPO में। चॉइस ब्रोकिंग की तरफ से भी अगर हम लोग बात करें तो उन्होंने भी सब्सक्राइब ही करने के लिए यहाँ पे कहा है। मैं वापस कहना चाहूँगा ये मेरी तरफ से कोई फोर्स नहीं है, मैं सिर्फ आप लोगों को ये इन्फॉर्मेशन कलेक्ट करके बता रहा हूँ जो कि अलग-अलग इसमें अवेलेबल है। और एक यहाँ पे सिक्योरिटीज़ है H E M security, हेम सिक्योरिटीज़, उन्होंने भी सब्सक्राइब करने के लिए यहाँ पे फिलहाल बोला हुआ है। उसी के साथ साथ आप देख सकते हैं अशिका इंस्टीट्यूशनल सिक्योरिटीज़ की भी बात करें तो उन्होंने भी सब्सक्राइब करने के लिए यहाँ पे कहा है, जो कि इस IPO में आपको अच्छा खासा listing gain देखने को भी मिल सकता है। और एक यहाँ पे सिक्योरिटीज़ है, उन्होंने भी सब्सक्राइब करने के लिए बोला है। जितने भी इसके नीचे जितने भी सिक्योरिटीज़ है, जियोजित फाइनेंशियल्स ने भी सब्सक्राइब करने के लिए कहा है, अरिहंत कैपिटल ने भी यहाँ पे सब्सक्राइब करने के लिए सलाह यहाँ पे दे दी है। सो दोस्तों ओवरऑल यही कहना चाहूँगा कि ये भी IPO अच्छा ही है एंड इसका सबसे खास बात यही है कि हैप्पीएस्ट माइंड की तरह ये भी IPO हम लोग को ऑनलाइन प्लेटफॉर्म के ऊपर ही देखने को मिलने वाला है। एंड फिलहाल आप सब लोगों को पता है IT sector, online platform, technologies, communications वाले जितने भी स्टॉक्स हैं उनमें हम लोग को आगे फ्यूचर में स्कोप है। इवन दो ये कोरोना की सिचुएशन बढ़ती रह जाएगी तो ये ग्राउंड लेवल पे ऐसे काम नहीं करते, इनका ऑनलाइन प्लेटफॉर्म है, राइट, आप इनकी सर्विसेज यूज़ कर सकते हो। एंड यही नतीजा है कि पिछले टाइम से भी ये कंपनियां अच्छा खासा परफॉर्मेंस ही दे रही है। सो हम लोग जरूर कह सकते हैं ये IPO भी हम लोग को listing gain दिखाते हुए देखने को भी मिल सकता है। आप चाहो तो यहाँ पे एक लॉट के लिए ज़रूर अप्लाई यहाँ पे कर सकते हो। बट हमेशा की तरह आप लोगों को ज़रूर कहूँगा कि 10 दिन बीच का जो गैप है वो रिस्क आप लोगों को आना चाहिए, वरना लोग कैसे मतलब उनका दिमाग ही नहीं चलता है। बोलते हैं कि पहले बोल रहे थे कि अच्छा है स्टॉक, अच्छा मतलब listing gain होगा, बीच में ये 10 दिन में कुछ अगर मार्केट पूरा क्रैश हो गया एंड अगर ये listing gain फॉर एग्जांपल नहीं होता तो बहुत सारे लोग पूछते कि आप लोग इस तारीख को तो बोल रहे थे listing gain होगा या मतलब होगा ही। तो यही कहना चाहूँगा दोस्तों, ये 10 दिन अगर आप लोग मैनेज कर पाओ, मतलब वो रिस्क अगर आप लोग उठा पाओ, तो डेफिनेटली आप लोग इसके बारे में भी सोच सकते हो। मेरी तरफ से भी मुझे ये लगता है कि ये भी IPO आपको listing gain ज़रूर दे सकता है। अगर मैं हैप्पीएस्ट माइंड से कंपेयर करूँ तो डेफिनेटली उतना सुपर हिट होने के चांसेस बहुत कम है, क्योंकि हैप्पीएस्ट माइंड के जो मैनेजमेंट था, वेल नोन मैनेजमेंट था, मिस्टर सूता 15 साल विप्रो में काम कर चुके हैं, माइंड ट्री को भी फाउंड कर चुके हैं। सो अच्छा खासा आप सभी लोगों को पता है बैकग्राउंड था हमारे सामने। बट अगर हम लोग इस मैनेजमेंट की बात करें तो एज सच इतनी बड़ी यहाँ पे हम लोग को बातें यहाँ पे देखने को नहीं मिल रही है। सो यहाँ पे जो listing gain रहेगा वो हैप्पीएस्ट गेन से तो हम लोग को एज कंपेरेटिवली तो ज़रूर यहाँ पे कम नज़र यहाँ पे आ सकता है। सो आप चाहो तो ज़रूर यहाँ पे अप्लाई कर सकते हो। लगभग 35% का हम लोग कह सकते हैं रिजर्वेशन रिटेल कैटेगरी के लिए रखा है, तो ज़रूर यहाँ पे आपके चांसेस ज़्यादा बढ़ जाते हैं। एंड इवन दो अगर ये listing gain नहीं भी होता है तो इनका बिजनेस मॉडल देख के एक बात तो हम लोग ज़रूर कह सकते हैं, ऑनलाइन प्लेटफॉर्म वाला बिजनेस मॉडल है, तो आप लोग चाहो तो लॉन्ग टर्म के लिए भी इसको चाहे तो कंटिन्यू यहाँ पे ज़रूर कर सकते हो। बट मैक्सिमम आपका जो नज़रिया रहेगा वो मुझे ऐसा लगता है कि आप लोगों ने listing gain के ऊपर फोकस ही रखना चाहिए। लॉन्ग टर्म में बाद में हम लोग देखेंगे कि कंपनी का परफॉर्मेंस कैसे है, उसके बाद चाहे तो हम लोग को 50-100 रुपये में एक्स्ट्रा ज़्यादा देना पड़े तो भी चल जाएगा। सो आई आशा करता हूँ दोस्तों जितने भी इंपॉर्टेंट पैरामीटर्स थे वो मैंने आपको यहाँ पे बता दिए, तो ज़रूर उनको फॉलो करना। अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करना, दोस्तों के साथ शेयर करना, तो उनको भी ये सारी बातें पता चल जाएगी। So that's it, thank you very much दोस्तों, we will be meeting in our next video. तब तक के लिए बाय बाय।